नमस्कार दोस्तों Learn Mouth Organ Series के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत आज इस वीडियो में मैं आपके लिए ले कर आए हूँ अपने एक व्यूवर की फर्माईश पे फिल्म कश्मीर की कली का गीत मुहमद रफी साब का गया हुआ बहुत ही खुबसूरत गीत दीवाना हुआ बादल सावन की घटा च्छाई पहले मैं आपको ये गीत का मुखड़ा बजा कर दिखाता हूँ और फिर मुखड़ा नोटेशन के सारे आपको बजा कर सिखाता हूँ और उसके बाद शायद पार्ट तू में इसका दूसर पूरा अंतरा मैं आपको दूँगा तो कि एक ही में वीडियो में अगर मुखड़ा और अंतरा दोनों कवर करें तो काफी लंबा वीडियो हो जाता है तो मुखड़ा मैं आपको बजा कर दिखाता हूँ पहले तो मुखड़ा अब बजाईए तो गाना पहली लाइन से शुरू करते हैं शुरू में इसमें थोड़ी सी हमिंग सी महमद रफी साब डेकिये बहुत खुपसरत अंदाज में इसको हम लोग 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 अक्टेव के गह नोट से शुरू कर रहे हैं तो जहां से आपके मौत ररन का मिड़ल अक्टेव का सा है उसके और पहले जाकर आप एक बार फिर से क्विकली रिपीट कर लेते हैं कि सा, ग़ और प ये नोट्स जो हैं तो स्टैंडर्ड ट्यूनिंग वाले हर्मोनिका पे ब्लोग नोट्स हैं यानि कि सांसों को फूकने से बचते हैं और रे, म, ध, और नी सांसों को खीचने यानि कि इन्हेल करने से ये नोट्स बचते हैं और अगर आपके पास 12 होल्स का हर्मोनिका है तो उसके 5th होल पे फूकने से आपको मिडल ओक्टेव का सा मिलता है अगर आपके पास 24 होल्स का है तो आपको 9th होल पे सा का नोट मिलेगा मिडल ओक्टेव का तो इस तरह से अलग-अलग माउथ अरग जगह पे आपको अपने बाहुतारगन पे सरगम बजाकर उसकी पहचान करनी है तो शुरू करते हैं इस तरह से दूसरी लाइन इस तरह से हामिंग खतम करके फिर आगे हम चलते हैं ये देख के दिल जूमा नी रे पा माग मारे रे पा माग ली प्यार ने अंगुडाई ली प्यार गरे गरे सानी सानी धनी धनी धन इसमें नी आप चाहे तो कौमल नी ट्राई कीजेगा और उसके आगे दीवाना हुआ भागर गमपनिसरे सानिसा फिर उसी तर दीवाना हुआ भागर पनिरे रे गरे नी पगरे ये देख के दिल जूमा नी रे पामा गमा रे रे पामा रे पामा ली प्यार ने अंगडाई गरे गरे सानी सानी धनी धनी धन दीवाना हुआ भागर गमपनिसरे सानिसा तो इस तर दीवाना हुआ भागर कंप्लीट होता है मैं इस वीडियो को यहीं पर खत्म करूंगा नोटेशन्स में दे रहा हूँ आपको नोटेशन्स को सारे बजा कर देखिए गाने को पहले कई बार सुन लीजे और जेनलवों को यह गाना बहुत पसंद है जिनके कानों में इसकी धुन बसी हुई है वो इसमें कहीं है और नोटेशन्स में इंप्रूब भी कर सकते हैं तो मैंने अपनी तरब से सुनकर आपको नोटेशन्स देने की कोशिश कर रहा हूँ तो अगर कहीं और इंप्रूब करनी कुन जाएश है तो जरूर कॉमेंट करके मुझे बताईए को मुझे बहुत खुशी होगी और चलिए इसको बजाना सीखिए बहुत खुबसूरत गी मेरे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब अगर अब तक नहीं किया तो जरूर कर लीजे मैं आपको हर वीक एक वीडियो देने की कोशिश कर रहा हूँ कभी कभार वेस्तायकार मैं नहीं भी दे पाता हूँ तो उसके लिए मुझे मुझे माक कीजेगा और मैं अपना यह में फिर से मिलते हैं तब तक के लिए बागाई